कर दोस्तों नमस्का स्वागत है अपका मेरे यूट्यूब चैनल अकाउंटिंग सॉलुशन में आज मैं आपको आपकी दुकान का हिसाब किताब करना सिखाऊंगा कि किस तरह से हम अपनी परचुनी दुकान या किसी वेक्सवाइड की दुकान हो हम उसको किस तरह से अपना मेंटेन करें जो लोग उधार ले जाते हैं और अपना जो खर्चा होता है क्या होता है कि आज कल डिजिटल एप चल गए है तो उसके थुरू हम कर सकते लेकिन बहुत लोग ऐसे जिने पहुंच चलाना नहीं आता तो उसके लिए कैसे करना है आईए बताते हैं कि यह दो सब्सक्राइब है ऊपतों यह दो साइडве एक है रिसीप्ट एक हैं पेमेंट लोग है त covenant रे कि मतलब हैं हैं पेमेंट अन फ्रे frais को का मतलब पैसा गया तो इसमें क्या करना है המ׊ ήταν को कि हमने माल दिया और पैसा लिए तो रिसीप्ट में तो यहां तो आ जाएग कि पैसा लिया जो उसने दिया यहां पेमेंट की जगे हम इसमें लिख सकते हैं यहां पर यहां लिख देंगे उधार कि उधार दिया अब क्या हुआ महिना चालू हुआ एक तारिक से तो एक चार एक चार को जैसे हमने उसको पूरा का पूरा सामान दाशन का ले गया थो हम उसको क्या लिख देते हैं मा लेते लिख देते हैं इसको अप्रेल मंध कि मंथ एक कि मट कि ऑट मैंट कि सपोस्पोस कीजिए 5000 रुपए का कि अब क्या करना है यह तो अब इसके उपर हमें नाम लिखना पड़ेगा, यह किसका है, हिसाब किताब लिख रहे हैं, हम किसका है, रमेज, रमेज का, रमेज के लिख दे, अब क्या हुआ, एक तारीक को लेने के बाद वो आ गया, दो तारीक को, दो तारीक को आ गया, मिल्क, यहाँ पर लिख दिया, कितना केजी, फाइफ क किछन आइटम ना लिखें मोटा मोटा समझा देए कि आएटम में हो गया इसके 4000 रुपे मंत खत्म हो गया यह आप्रेल का मंत खत्म हो गया छीक वह प्रेड़े जाएगा तीज दिन हो गया एक एक भार में लेके जाएगा एक घटा भी ले जाते हैं जो जो तो हम क्या करते है यहां परagem टोटल कर देते हैं 914 benefits वcksy 9100 हम अब क्या हूं यह अपरियल की डालकिए हम एंत है हुशुर देते हैं यहां यहां 9100 अब अब यहां हम दूसरा फ्र फेपर लेने की विछ यहीं हैं मेश Мन्त शुरू कर देंगे में मन पर होगे अब यह 9 हो जा रहे है इसी के साथ यह चुड़ता रहेगा तो हम क्या लिखेंगे यहां पर लिख देंगे ओपनिंग बैलेंस ओपनिंग बैलेंस नाइन बन अब इसके बाद यह में का है 15105 ठीक है अब यहां आ जाते हैं यहां भी सेम यह रहेगा वन जीरो फाइफ एक तारीक को यहां भी हो जाएगा ओपनिंग बैलेंस जाए लाइस अ कि नाइन वन सब्सक्राइन ठीक है अब क्या करता यह फिर एक तारीक को फिल ले जाता है कि आइटम कि परचेज कि दसजार रुपे कर अब क्या हो गया यह उनीजार एक सुर रुपे हो गया लेकि इसने क्या बीच में यहां पर दस थारीक को कि अमाउंट रिसीव कि अमाउंट रिसीवड अब पंद्राजार रुपे पंद्राजार रुपे हो गया ठीक है तो अभी क्या अभी यह से चलेगा उसके बाद दस थारीक को सामान ले गया फिर यह आइटम परचेज पांच जार रुपे का तो अभी हो गया माई मंथ खतम में थार्टी फर्स्ट कि तूथाज़न थार्टी कितना हो गया दस जार पांच जार पंद्राज और पंद्राज और इसके वाद हम कर लेते हैं कि नाइन गर्कुूल दियुक्त कर दोड़ियन मन्न तौ़रिंस फांच कि कि स्वाज़न नाइन दो जीरो ठोड़ियन सły कि और सबद्राट छोवेजर होगा अ हैं हाप प्रेकर में यह तोटल गाग Olá और यह अब यहां पर किया था पंद्राइजार उपे इन्होंने प्रेमेंट करती थी और पहले का यह था नाइन वन तो अब क्या हुआ 2400 तो यहां लिखेंगे हैं इसको मिलाके तिस पांच दो हुजा थेइस क्लोजिंग विदेंस 2400 अब लिखेंगे अब कितना बच गया अब यह कर लेते हैं कि 9100 बच गया 9100 रुपे बैलन्स हो गया तो इस तरह से आप अपने दुकान का इसाब रख सकते हैं कि यह भाई रमी इसका हो गया इसका नंबर भी डाल सकते हैं वान नंबर हो गया स्टार्टिंग का जैसे हमारे पर पर छोड़ के आप नाम लिख सकते हो तो अब हो गया यह साब आगे और चलते हैं इसको हम के लिए कर देते हैं अब यहां पर हम चल देते हैं जून महीना आ जाता है जून मीन आ गया है 9100 रुपेस का पहले का था बैलेंस रहे गया था ठीक है इसको देना है अगर जैसे मालोई प्लस में है ना ऐसे तो यह देना है और मैं जब हमारे उधार ज्यादा याश्टा प्रेमेंट कर देगा तो यह माइनस में जाए तो जून में मालो इसका पूरा जून को जितने था इसने दस तारिकों सामाल ले गया और फिर जून में दस अरी को साम large को यहाँ पर और देंगे बाण 20 या कि अALगे बेलंस में हुँआ है इस आपे हो यहां क्लोजगया नले किभी discussion on सब्सक्राइब करें अब दुकान का खर्चा बना सकते हैं अब दूसरे कोई आदमी है सुधीर करके कोई है सुधीर का है सुधीर का यह लिख देते हैं दो नंबर पर अब सुधीर का क्या है वो डेली वेज ले जाता है यह रिसीवट में लिख लो इसने कितना प्रसा दिया और कितना पेव गया महीने का महीने इसाब कर लेंगे कि इतना रहे गया तो एक दो एक चार ऐसे करके हम डेट डाल लेते हैं दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस 11 12 13 14 15 16 17 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 अब इसका क्या है यह डेली दूर ले जाता है मालों सब्सक्राइब के लिए आता है तो यहां लिख दिया मिल्क और डेली ले जाता है वन केजी लुए मिल्क बंदेजी सिचव दूर नो messages haven अब क्या होता है यह बीच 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 में पैसे देता है तो कैसे ऐसातों एक चार को आटा को या पूज़ा। अजार एक चिण दस टारी को फिर देदी ए रिसीब 5 पन्स को से थिए पंदर पर तरी को पटो को से गश्यार रिसीबड दो अजार रूपर ठीक है अब क्या होता है अब हिसाब करने के लिए बोलता है हिसाब कीजिए मेरा ठीक है तो हम हिसाब करेंगे इसका कितना हिसाब कैसे यहां कि हमने तीस दिन का है 100 पे इंटू 3,000 हो जाएंगा यहां लिखना चाहें तो हम लिख सकते हैं यहां पर के 30 डेज इंटू 100 पर और यह हो गया अब यहां हम लिख देंगे रिसीव कितना हुए और बैलेंस कितना है अब यहां पर हम तोटल कर लेते हैं यहां तोटल कर लेते हैं दो एक तीन और पांज़ रुप्य है पांज़ रुप्य इसने रिसेब्ड हुए रिसेब्ड साहओ अग rely हमारे को जाइक आपängt के यहां तीन जार है यहां यहां टीनज़ रुपे है यां तो जेसे लिना को तो यहां हम यहां लिखते हैं कि रिषयर्व माण एक्सपेंस तीन रुपर तो ओव मिपांच रुपर एडवान्स बालेंस तो अब यह नैस्ट मन जैसे चड़ेंगा यह से मालूग यह और हम नाट सब्सक्राइब करेंगे इसको नाट समय देंगे उन समय ना था वह कि अपरियल मही नहीं थे उसम्हाई थे अनलेग देंगे में हरे अब क्या हुआ यह से बूझा जाएगा यहां पर लिखा जाएगा ओपंग अब बैलेंस पांच रुपे यहां लिख देंगे एडवांस जिससे पता रहे हैं इस तरह से आप बना सकते हैं थैंक्स फॉर वोचिंग माई वीडियो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अकाउंटिंग सॉलुशन